हेलो दोस्तों तो आपने बहुत से लोगों को कहते सुना होगा फोरेवर का एलोवेरा बहुत महेंगा है इससे सस्ता एलोवेरा तो मार्केट में मिलता है फिर आपका एलोवेरा इतना महेंगा क्यों है और हम सब संकोच में पढ़ जाते हैं क्योंकि हम लोगों को पता नहीं होता कि हमारे aloe vera में ऐसा क्या अलग है जो बाकी aloe vera में नहीं है हमारा aloe vera ठीक है महेंगा है हम मानते हैं लेकिन हमारा aloe vera quality product भी तो है तो आज हम बात करने वाले हैं forever living aloe vera gel की अगर आप FLP join कर चुके हैं तो आपको forever के products के बारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है और अगर आपको forever के products के बारे में जानकारी नहीं है तो आपको जानकारी लेना शुरू कर देना चाहिए forever का aloe vera gel इतना famous क्यों है इतना costly अगर आप कहते हैं तो वो इतना costly क्यों है उसमें ऐसा क्या है आपने सुना होगा aloe vera इंडिया में कहीं भी aloe vera लोगों के घर के बाहर इस तरहां किसे लगा हुआ रहता है जैसे कोई घास फूंस उग जाती है और लोग उसे use करते हैं उसी तरहीके से कि हर aloe vera फायदा करता है मगर उन्हें यह नहीं पता aloe vera की 400 से ज़्यादा प्रजातियां होती हैं अब उन्हें यह कौन बताएगा यह वही बताएगा ना जिसे knowledge होगी aloe vera की 400 से ज़्यादा प्रजातियां होती हैं जिसमें से मुश्किल से 4 या 5 ही आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने खाने के लिए अपनी medicines में अब बताएगे आपके घर में कोई aloe vera जेल लगा है तो आप कैसे पहचान होगे कि वह बार्बा डेंसिज मिलर है या नहीं है या वह उन 4-5 पौदों में से एक है जो हम इंटेक कर सकते हैं या नहीं अगर आप कोई गलत aloe vera खा लोगे तो आपके वह गड़बड हो सकती है है ना मानते हो ना तो एक सब चीज आपको अपने कस्टमर को बताने पढ़ेंगी हमारी कंपनीondheim का अलओवेर यू करती involved डेंसी sfält갈 और चलर जो हमारा कंपनी हमारे जेल में यूज करती है लोगड में dijra एमीनो एसीड एंजाइम और फैटी एसेड जैसे लगबख 200 तद्वू पाए जाते हैं जिनका इस्तमाल बहुत सारी बिमारियों में घरेगलू उप्चारों के तौर पर किया जाता है एलोवेरा की पत्तियों में पाए जाने वाले जेल में इन्यान में प्रतीशत मानी होता ह तो आपको नहीं लगता की कुछ तो बात होगी फॉरेवर के एलोवेरा जेल में आईए जानते हैं एलोवेरा के कुछ ऐसे फायदों के बारे में जो आपके लिए जानने बहर ज़रूरी है विटामिन्स और मिनेरल्स का ख़जाना है एलोवेरा एलोवेरा में विटामिन A, C, E, Folic Acid, Collin, B1, B2, B3 और B6 पाया जाता है एलोवेरा उन पदार्तों में भी शामिल है जिसमें विटामिन B12 भी होता है और करीब 20 प्रकार के मिनेरल्स जिनमें केल्शियम, मैगनीशियम, जिंक, क्रोमियम, सेलेनियम, सोडियम, आईरन, पोटेशियम, कॉपर और मैंगिनीज शामिल होता है तो यह डिपेंड करता है आप कौन सा प्लांट इंटेक कर रहे हैं अगर आप कोई भी प्लांट उठा के घर के बाहर से काट के ऐसे ही खा ले रहे हैं तो आपको नहीं पता वो प्लांट क्या है एलोवेरा की और भी बहुत सी विशेशताएं हैं और फॉरेवर एलोवेरा जेल प्रॉपर एलोवेरा जेल होता है आपके ये जो forever की gel bottle होती है उसके अंदर aloe vera की पत्तियों के बीच में जो gel भरा हुआ होता है वो as it is होता है उसके अंदर कोई chemical नहीं होते हमारा aloe vera gel world का best aloe vera gel यूँ ही नहीं माना जाता वो best है क्योंकि उसके अंदर सबसे अच्छा product गया है अगर आपको नकली product लेना है तो जगा जगा पे aloe vera gel colorful मिलते हैं yellow color का, blue color का, green color का अब क्या आप मुझे बताएंगे कि blue और green aloe vera कैसे हुए और वो gel नहीं वो juice होते हैं juice means उसमें color भी मिला हुआ होगा, उसमें पानी भी मिला हुआ होगा gel means जो aloe vera में actual में पत्तियों के बीच में gel कोता है forever aloe vera यूँ ही best नहीं बना है उसे हम लोगों ने best नहीं बनाया है वो अपने अंदर की खूबियों से best बना है forever की researches से best बना है उसे दुनिया यूँ ही best नहीं मानती अगर आप confidence के साथ अपने aloe vera को accept करते हैं जिस भी rate पर वो मिलता है तो आपका business बहुत grow करने वाला है मेरी बात को ध्यान रखिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना बिलकुल मत भूलना अगली वीडियो के साथ मिलेंगे बहुत जल्री